नमस्कार, आप देख रहे हैं ABP News, आपके साथ हूं मैं रूबिका लियाकत। सीधा सवाल आज कांग्रेस के लिए है, कांग्रेस की सोच के लिए है, कांग्रेस के स्टैंड के लिए है और इसकी वजह है ये इनवाइट। इस इनवाइट को आगे मैं डिटेल में आपको बताने वाली हूं। जरा सोचिए आप, महात्मा गांधी की याद में कांग्रेस के कार्यक्रम का आयोजन होना है और ये विवादों में आ गया है क्योंकि बापू की कुर्बानी को याद करने वाले कार्यक्रम में देशद्रोह का आरोप झेल रहे Kanhaiya Kumar और शहला रशीद को न्योता भेजा गया है। और आपको बता दूं कि ये स्पीकर्स के तौर पर बुलाए गए हैं। चार पांच स्पीकर्स हैं, उसमें से दो जो हैं वो शहला रशीद और Kanhaiya Kumar हैं। सवाल तो उठना ही था और जैसे ही सवाल उठे कांग्रेस के एक प्रबल समर्थक की ओर से ये सवाल और बुलंद हो गया। आचार्य प्रमोद कृष्णम, उन्होंने सीधे rahul gandhi को नसीहत दी है और सवाल पूछा है कि भला जिस कांग्रेस पार्टी ने आजादी की लड़ाई लड़ी उसके कार्यक्रम में टुकड़े टुकड़े गैंग का काम क्या है? इस सवाल के बाद कांग्रेस बैकफुट पर दिखी। आनन फानन में कन्हैया के निमंत्रण को रद्द कर दिया गया। हमने कन्हैया की टीम से संपर्क किया, उन्होंने कहा हमें इनवाइट किया है, हम तो जाएंगे। इसके बाद अब हम सीधा सवाल ये पूछ रहे हैं कि क्या कांग्रेस ने कन्हैया को देशद्रोही मान लिया है और इसीलिए पहले बुलाती है और जब सवाल उठते हैं तो नाम हटा देती है। इसी पर बहस करने के लिए सारे बड़े खास शानदार पैनलिस्ट हमारे साथ जुड़ गए हैं। पहले ये रिपोर्ट देखिए, फिर पांच सीधे सवाल और फिर होगी घंटे भर बहस।
देशद्रोह के आरोपी को कांग्रेस का न्योता। कन्हैया को निमंत्रण पर सुनिए देश के बड़े वकील और कांग्रेस सांसद की दलील।
जो लोग टुकड़े टुकड़े गैंग कहते हैं वो झूठ बोलते हैं। आज तक साबित नहीं हुआ है कुछ भी। जब तक इसका फैसला नहीं होता अदालत में, गुनाहगार नहीं समझे जा सकते, इनोसेंट हैं। सो ये हो नहीं सकता है कि आप किसी को बदनाम करने के लिए ऐसे इल्ज़ाम लगाएं।
लेकिन कन्हैया को बुलावे पर कांग्रेस के भीतर से ही उठी आवाज।
अब वो कांग्रेस पार्टी जो देश की एकता और अखंडता के लिए जिसने कुर्बानियां दी हैं, उस पार्टी के मंच पर देश के टुकड़े करने का नारा देने वालों को बुलाया जाए, तो ये दुर्भाग्यपूर्ण नहीं है तो क्या है?
टुकड़े टुकड़े गैंग पर कांग्रेस के अध्यक्ष को नसीहत।
कांग्रेस नेतृत्व को ये फैसला करना पड़ेगा कि मोदी को हटाने के नाम पर हम देशद्रोहियों के साथ तो नहीं खड़े हो सकते। मुझे नहीं लगता कि rahul gandhi की नॉलेज में ये बात होगी और मुझे लगता है कांग्रेस प्रेसिडेंट को इस पर ध्यान देना चाहिए।
विवाद के बाद बदल गया कांग्रेस का मन। अब कांग्रेस के कार्यक्रम में कन्हैया की नो एंट्री। क्या कांग्रेस ने कन्हैया को देशद्रोही मान लिया?
बहुत सिंपल, बहुत सीधा सा सवाल है, क्या कांग्रेस ने कन्हैया को देशद्रोही मान लिया है? कांग्रेस से हमने कहा आइए जरा अपनी बात रखिए, अपना पक्ष रखिए, लेकिन कांग्रेस की तरफ से हमें कोई भी आधिकारिक प्रवक्ता मुहैया इस डिबेट के लिए नहीं करवाया गया है। And I am asking the question why. सवाल यह भी है कि क्या कांग्रेस ने दबाव में आकर कन्हैया और शहला का नाम हटा दिया प्रोग्राम से? कांग्रेस आला कमान की जानकारी के बगैर देशद्रोही के आरोपी, देशद्रोह के आरोपी को मेहमान बनाया गया। दूसरा सवाल, राष्ट्रवाद पर कांग्रेस इतनी कंफ्यूज्ड क्यों दिखाई देती है हर बार? तीसरा बड़ा सवाल, देश के खिलाफ नारे लगाने वालों के साथ या फिर खिलाफ, ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल। Kanhaiya Kumar को कांग्रेस देशद्रोही मानती है, आखिरी और पूरी डिबेट में यही एक बेसिक सवाल जिसका जवाब देना होगा। मेरे साथ गौरव भाटिया बीजेपी के प्रवक्ता जुड़ गए हैं, बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ यहाँ स्टूडियो में निशांत वर्मा साहब है राजनीतिक एक्सपर्ट के तौर पर, और मुझे ये कहने में कोई गुरेज नहीं है कि अक्सर जब डिबेट करते हैं तो कांग्रेस की विचारधारा का पक्ष रखते हैं। महमूद पराचा हमारे साथ जुड़ गए हैं जो कि वकील है। हमारे साथ राजनीतिक एक्सपर्ट के तौर पर निशांत वर्मा है। मैं फिर बता दूं आपको, राजीव पांडे राजनीतिक एक्सपर्ट के तौर पर, लेकिन कोई गुरेज नहीं है जब ये बात मैं कहती हूं कि जब डिबेट करते हैं तो आपको लगेगा कि पार्टी बीजेपी की तरफ से एक लाइन जो है वो पूरे अपने वक्तव्य में आ रही है। बहुत बहुत स्वागत है आपका। ताहिर हसन साहब, ताहिरा हसन हमारे साथ जुड़ गए, सामाजिक कार्यकर्ता है। ताहिरा जी, अक्सर मैंने तलाक पर आपके साथ डिबेट किया, लेकिन पिछली डिबेट ये कन्हैया वाली और शहला रशीद वाली जो रही थी, तब बहुत स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स आपने अपने पक्ष में और उसके उनके पक्ष में रखे थे, तो दोबारा से आपका मैं स्वागत करती हूं। और प्रियंका तिब्रेवाल हमारे साथ अब से कुछ ही देर में जुड़ेंगी जो कि वकील हैं। अब मैं अपना डिबेट शुरू करती हूँ और ताहिरा मैं आप ही से डिबेट शुरू करने वाली हूँ। एक पर्दा लगातार मैं दर्शकों को बता दूं कि आपके सामने गिरता आएगा, और वो ये है कि ABP News पर मेहमानों से मेरी ये गुजारिश है वो मुद्दे से जुड़े अपने तर्क रखे, ऐसी कोई बात ना करे जिससे किसी की भावना को ठेस पहुंचे, उसे तकलीफ हो। मैं ये साफ कर देना चाहती हूं कि शो में मेहमान जो भी अपनी बात रखते हैं, जो भी आइडियोलॉजी व्यक्त कर रहे हैं, वो उनकी निजी है या फिर उनकी पार्टी के विचार है, ABP News के विचार नहीं है। उससे हम इत्तेफाक रख भी सकते हैं और नहीं भी रख सकते हैं।
फिलहाल मैं डिबेट शुरू कर रही हूं और ताहिरा जी आपसे शुरुआत करती हूँ। You tell me one thing, ये कांग्रेस क्या कंफ्यूज है? मुझे ये बता दीजिए, अगर वो ये मानती है, अब आप कहेंगे कि मैं कांग्रेस की प्रवक्ता नहीं हूं, लेकिन लेकिन एक बात तो सामने समझ में आनी चाहिए, दिखनी चाहिए, ये दोनों आरोपी हैं तो इनको बुलाने का मकसद क्या था, और अगर बुला दिया तो फिर हटाने का मकसद क्या था?
देखिए, मैं बिल्कुल यही कहूंगी कि मैं कांग्रेस की प्रवक्ता नहीं हूं और कांग्रेस के किसी न किसी प्रवक्ता को मैं ये भी बड़ी साफगोई से कहूंगी आना चाहिए था, अपना पक्ष साफगोई से रखना चाहिए था, ना आकर उन्होंने ये बताया है कि वो बहुत कंफ्यूज स्टेट में है इस वक्त। दूसरी बात, मेरा ये कहना है कि अभी तो ये केस जो है अभी कहाँ वो आरोपी साबित कहाँ हुए, आरोपी साबित होने दीजिए। अभी तो दिल्ली कोर्ट ने फटकार लगाई कि बारह बारह हजार का जो उन्होंने चार्जशीट डाली कि भाई बिना अप्रूवल तुमने कैसे कर दी इसको, तो अभी तो चीजों को साफ होने दीजिए ना, साफ होने दीजिए।
ताहिरा जी एक सेकंड, दो शब्द होते हैं, दो शब्द होते हैं, आरोपी आरोपी और दोषी। दोषी साबित नहीं हुए, नहीं नहीं दोषी, सुनिए सुनिए, आरोपी हैं, आरोपी हैं, दोषी नहीं है। आरोप उन पर है, चार्जशीट लगी हुई है, दोषी नहीं है।
जी दोषी कन्विक्ट नहीं हुए हैं अभी वो, हाँ नहीं तो नहीं तो आरोपी, हर आरोपी कन्विक्ट नहीं होता है।
हाँ ऑल राइट फाइन, पर आरोपी हैं। एंड politics और politics politics परसेप्शन वाला खेल है।
बहुत से हमारे हमारे एम एल ए एम पीज के ऊपर केसेस हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो आरोपी है।
आप अपने घर पे खाने के लिए बुला सकती है ताहिरा, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। आप उनसे पर्सनल दोस्ती रख सकती हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं है।
नहीं तो ऐसे आप
पर पॉलिटिकल पार्टी एक मंच पर अगर ऐसे बुलाती है और वो सीना ठोक के ये जब बात कहती है कि हमने, देखिए हमारी वजह से इस देश को स्वतंत्रता मिली है, हमारे लीडर्स की वजह से देश को स्वतंत्रता मिली है, गांधी जी का कार्यक्रम हम कर रहे हैं, and you will call आरोपी जो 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 आजादी गैंग से जुड़ा रहा।
नहीं, देखिए रूबिका, रूबिका ये सवाल ये सवाल वो पार्टी खड़ी करती नहीं नहीं देखिए ये सवाल, ये बवाल नहीं रूबिका, ये सवाल ये बवाल वो पार्टी नहीं खड़ी कर सकती जो लिंचिंग करने वालों को, जो एक कोर्ट फास्ट ट्रैक कोर्ट से आरोपी हो जाते हैं उनको हार माला पहनाती है, वो नहीं कर सकती है, वो ये सवाल नहीं कर सकती। ये साफ गोई उस पार्टी में होनी चाहिए।
गौरव भाटिया,
और देशद्रोह कौन है, कौन देशद्रोही नहीं, कोई सर्टिफिकेट बांटेगा क्या?
गौरव भाटिया आइए डिबेट में।
और ये कौन सर्टिफिकेट ये देगा? ये कोर्ट तय करेगी।
हम्म
हमारे यहाँ हम कोर्ट पे ट्रस्ट करते हैं, हम अपने संविधान पे ट्रस्ट करते हैं।
किसी को कोई दिक्कत नहीं है कोर्ट में।
जो कोर्ट हमारी कहेगी उसको हम मानेंगे।
अरे सर, आप कोर्ट में यकीन करती हैं तो चार्जशीट में भी यकीन करना चाहिए, वो भी एक प्रोसेस है, वो भी एक प्रोसेस है।
जिस दिन ये साबित हो जाएगा उस दिन बिल्कुल। अब मेरा सवाल है कि अभी तक साढ़े चार साल पांच साल हो रहे हैं, बी जे पी की सरकार टुकड़े टुकड़े गैंग को जेल क्यों नहीं भेज पाई?
हाँ चार्जशीट को नकारा जा सकता है, हाँ चार्जशीट पर यकीन नहीं किया जा सकता है, that's a different case. लेकिन फिलहाल वो आरोपी हैं, एक पार्टी का उस आरोपी को मंच देना क्या बताता है?
क्यों नहीं जेल भेज पाई?
गौरव भाटिया।
देखिए रूबिका जी, मैं समझता हूं इससे ज्यादा शर्मनाक कुछ नहीं हो सकता है कि महा, हम लोग महात्मा गांधी जी को याद करते हुए जिन्होंने देश को जोड़ा, ऐसे लोगों को बुलाएं जो कहीं ना कहीं नारे लगाते हुए चार्जशीटेड हैं कि भारत तेरे टुकड़े होंगे।
जंग रहेगी आजादी तक। और दुखद यह भी है कि उस टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ और कोई नहीं, rahul gandhi जो अध्यक्ष है कांग्रेस के, वो खुद खड़े हो जाते हैं। दुखद यह भी होता है कि यहां पे भी पैनलिस्ट आके कहते हैं कि देखिए वो अभी केवल आरोपी हैं, तो मतलब अजमल कसाब को फांसी देने में छह सात साल लग गए थे न्यायिक प्रक्रिया में, तो उनको भी मंचों पे बैठा के हमें गेस्ट बुलाना चाहिए था और स्पीकर बनाना चाहिए था, क्योंकि वो केवल चार्जशीटेड थे, उनके खिलाफ ट्रायल चल रहा था। ये जो सोच है ये बड़ी खतरनाक है और इसकी शुरुआत भी कहां से हुई है?
निशांत वर्मा,
जो नफरत कांग्रेस पार्टी और बाकी दल नरेंद्र मोदी जी के लिए रखते हैं, उनका विरोध करने में कहीं ना कहीं वो देश से ही दूर चले जाते हैं।
अब मैं इस पॉइंट को आगे ले जा रही हूँ।
और ऐसा मैं इसलिए कहता हूं कि बुरहान वानी मारा गया, वो एक आतंकवादी था।
निशांत वर्मा, बीजेपी से दिक्कत समझ में आती है, बीजेपी से नफरत समझ में आती है, मोदी से दिक्कत समझ में आती है, अमित शाह से नापसंदगी समझ में आती है, लेकिन
मैं अपनी बात पूरी करना चाहता था रूबिका जी, दो तीन उदाहरण दे देता।
नारों के साथ कोई नहीं खड़ा है।
इस चक्कर में आप हिंदुस्तान को, नेशनलिज्म को, राष्ट्रवाद को क्यों पर?
आपकी पार्टी साढ़े चार साल पांच साल में ऐसे नारे वालों को जेल नहीं भेज पाई, आप शर्म कीजिए।
नहीं नहीं, एक सेकंड ताहिरा प्लीज, एक सेकंड ताहिरा, एक सेकंड। आप आप राष्ट्रवाद के को कैसे आप दरकिनार कर सकते हैं,
नहीं नहीं, इस नारे के साथ कौन खड़ा है? देश के टुकड़े टुकड़े के साथ कौन खड़ा होगा?
मैं गौरव भाटिया जी को
और अभी तक पांच साल होने को आए, जेल क्यों नहीं भेज पाए ऐसे लोगों को जो हमारे देश के लिए खतरा है?
बताइए?
सिर्फ बात करने से नहीं होगा गौरव जी, इनको जेल भेजना चाहिए था।
मैं गौरव भाटिया जी को सीधे शब्दों में बता दूं,
इतना समय क्यों ले रहे हैं आप?
ओके ताहिरा,
जिसने भी नारा लगाया वो बाहर क्यों घूम रहा है भाई?
मैं गौरव भाटिया साहब को, जो कि सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता भी हैं, उनको एक मैं बहुत क्लियर वर्ड्स में बात बता दूं एडवोकेट साहब कि सेक्शन एक सौ छियानवे के तहत जो ये जो चार्जशीट आप लोगों ने ज़बरदस्ती घुसेड़ी थी, उसके अंदर प्री सैंक्शन ना होने की वजह से उसको कोर्ट ने एक्सेप्ट नहीं किया।
एक सौ छियानवे में चार्जशीट नहीं दायर होती है, पहले तो जान लीजिए, गलत प्रावधान मत बताइए, ठीक है।
और ये मैं वही आपसे बताना चाहता हूं कि एक सौ छियानवे के तहत जो कॉग्निजेंस लेने से पहले एक सौ छियानवे सीआरपीसी, गौरव जी मैंने आपको नहीं टोका था, मैं बोल लूं फिर आप मुझे गलत साबित कीजिएगा।
एक सौ तिहत्तर में होती है, एक सौ तिहत्तर में फाइल होती है, जब नहीं पता तो मत बताइए।
सेक्शन एक सौ छियानवे ऑफ सीआरपीसी के अंदर जो प्री सैंक्शन ऑफ अथॉरिटी चाहिए होती है इस मामले की चार्जशीट के लिए, this is not one ninety of C R P C, वो आप लोगों ने नहीं दिलवाई और उस वजह से पटियाला हाउस कोर्ट ने इसको नहीं एक्सेप्ट किया। यानी कि चार्जशीट इस समय जब हम बात कर रहे हैं दाखिल नहीं है, नंबर वन। नंबर टू कि दो हज़ार सोलह के फरवरी में जब ये लड़के अरेस्ट हुए थे और दो हज़ार सोलह के फरवरी में ही उनको हाई कोर्ट ने बेल दी थी सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन पे।
नहीं तो आप यहाँ पर ये
मैं पूरी
नहीं नहीं, मैं
कह रहे हैं, नहीं निशांत please,
बात रख लूं,
इसका जवाब,
I have to
मैं पूरी बात रख लूं तब
निशांत
move forward, आप
देश
जी गलत कह रहे हैं, मैं
जल्दी से, नहीं नहीं,
समझ पाएगा,
इनको समझा समझा
मैं आ
ये देश नहीं
सकता हूँ।
जाऊं
अरे
समझ पाएगा,
रूबिका जी, मुझे इसकी
दे, अरे देश देश
ये देश नहीं समझ पाएगा अगर
बात का उत्तर देना।
को समझा, नहीं नहीं देश को समझाइए
मैं नहीं समझाऊंगा ढंग से,
आप देखिए ये
ना, कांग्रेस क्यों नहीं समझ
क्योंकि भारतीय जनता
चर्चा
पा रही है?
पार्टी जिस तरीके से समझाती
कहां चली गई।
निशांत, आप इन दोनों के
है ये
एक बड़ा मुद्दा हम लोग
सपोर्ट में खड़े हुए हैं,
चीज गलत है।
चर्चा करने आए थे और ये
आप इन दोनों के सपोर्ट में
सुप्रीम कोर्ट के
टेक्निकल वहां बता रहे
खड़े हुए हैं।
डायरेक्शन पे दिल्ली हाई
हैं कि
मेरा सीधा सवाल है,
कोर्ट ने मामला देखा
चार्जशीट दाखिल है या नहीं,
कांग्रेस क्यों नहीं खड़ी हुई है?
और उनको बेल दी,
ये हालत है।
कांग्रेस क्यों डर रही है?
ना केवल बेल दी, मैं बता रहा हूं अगस्त अगस्त दो हज़ार सोलह में गौरव भाटिया जी जानते हैं कि अगस्त दो हज़ार सोलह में रेगुलर बेल भी मिल गई है।
कांग्रेस क्यों डर रही है? अरे तो शैला रशीद और कन्हैया को बुलाइए ना ताल ठोक के अपने मंच पर। क्यों कांग्रेस पीछे हट गई?
जबकि दिल्ली पुलिस के पास सीबीआई एफ एस एल की report थी कि ये authentic tapes है।
कांग्रेस पीछे क्यों हट गई? Nishant, I have a very valid question और मेरे सवाल का जवाब दीजिए।
अब बताइए गौरव भाटिया साहब, तो आपने बेल कैंसिलेशन क्यों नहीं मूव किया?
गौरव भाटिया नहीं, आप मुझसे बात कीजिए पहले। मैं मैं एक second.
वो इसलिए नहीं किया
Nishant,
मैं मैं आता हूं,
क्योंकि राजनीतिक तौर पे Bharatiya Janata party ये जानती है गलत आरोप है।
Nishant, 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 will you listen to me?
और एक बात और ऐड कर दूं, Delhi के मजिस्ट्रेट, एक magistrate ने अपनी रिपोर्ट रखी है कि Doctor tapes हैं
Will you listen to me? Will you listen to me? ये सारी चीजें कोर्ट तय करेगा। तब
जी।
मुझे आने दीजिए रूबिका जी।
तक उनको तब तक तब तक उनको उस मंच पर अगर आप नहीं लाते तो आपको भारी नुकसान हो जाता।
वो इसलिए क्योंकि आप आरोपी कह रही हैं रूबिका जी, आरोपी को नहीं लाना चाहिए, राइट?
नहीं, भारी नुकसान हो जाता। आप मुझे नहीं, मेरे सवाल बेसिक होते हैं सर, मुझे बेसिक ही
आरोपी को, मैं वही कह रहा हूं,
नहीं, एक
समझाइए।
बेसिक
मिनट रूबिका जी, मुझे
मैं
जवाब दे रहा हूं।
आने दीजिए।
मैं मैं अभी लीगल
एक आरोपी
देखिए
पर्सपेक्टिव में नहीं जा रही हूं।
को एक
मैं
रूबिका जी,
आरोपी को मंच पे नहीं
वकील से
जो प्रश्न आपने
लाना चाहिए।
वकील भिड़ा नहीं, रुकिए।
उठाया,
पराचा साहब, पराचा साहब को बुलाया मैंने, पराचा साहब को मैंने लीगल पॉइंट्स पर बात करने के लिए
गौरव भाटिया साहब, अडवाणी साहब आरोपी है, अडवाणी साहब आरोपी है बाबरी मस्जिद कांड में,
रूबिका जी आज
बुलाया है। अभी मेरे सवाल का
क्यों बिठाते मंच पे आप?
कांग्रेस कहाँ है?
जवाब दीजिए। Okay,
क्यों
आपकी इस चर्चा से
now
बिठाते मंच पे मोदी साहब के बगल में?
क्यों भाग खड़ी हुई कांग्रेस? आप ये बताइए, बाकी इधर उधर की बात छोड़, आज है कहां कांग्रेस पार्टी? क्यों घबरा गई? जब कोई देश पे चर्चा होगी, देश की सुरक्षा पे होगी, तो कांग्रेस पार्टी अपना प्रवक्ता नहीं भेज सकती।
पूरा हिंदी हार्टलैंड आपके छक्के छुड़ा दिए और आप पूछ रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी का है।
टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ rahul gandhi खुद खड़े हो जाते हैं।
दोबारा सोचिए और बात करिए लीगल कि अगर आप एक आरोपी Kanhaiya Kumar या किसी को मंच पे लाने पे अगर इतनी तकलीफ दिखाते हैं तो आपके परम पूज्य देश के उप प्रधानमंत्री रह चुके अडवाणी साहब को, जो कि खुद जो कि खुद आरोपी है बाबरी मस्जिद कांड में, उमा भारती जो कि बाबरी मस्जिद कांड में आरोपी है, मंत्री है, आपके कितने मंत्री है सजा जिनको सुनाई जा चुकी है।
rahul gandhi उन लोगों के साथ खड़े होते हैं जो नारे लगाते हैं अफजल गुरु जिंदाबाद जिंदाबाद। rahul gandhi अफजल गुरु को अपना हीरो मानते हैं और हम महात्मा गांधी को मानते हैं। ये फर्क है। महात्मा गांधी महात्मा गांधी जी, आप उनको याद करने के लिए Kanhaiya Kumar को बुलाएंगे जो देश विरोधी नारे लगाते हुए पकड़े गए। दुख होता है।
you have given
अरे साहब छोड़िए,
क्या सोच हो गई है आज
me an answer.
राजनीति की बातें
You have given me an answer.
Narendra Modi ji
rally में करिएगा,
You have
से आपको नफरत
देश
given me an
क्या
को गुमराह
answer.
हुई?
करना बंद कीजिए।
आप लोग तो दुश्मन के खा, खाने में जाके
Gaurav Bhatia रुकिए आप, और और एक सेकंड, एक सेकंड, एक
देश के दुश्मन के साथ
बैठ गए।
सेकंड रुकिए।
हाथ में हाथ डाल के लाहौर में कौन घूम रहा था, कौन घूम रहा था?
Nishant, Nishant Verma, Nishant Verma, now I I demand, now listen to my question. मैं जो मैं जो सवाल पूछने जा रही थी ना, उसका जवाब आपने पहले दे दिया और इसी इसी जवाब को लेकर मैं पराचा साहब के पास जा रही हूँ। पराचा साहब बहुत बहुत ध्यान से सुनना, and this angle can not be neglected. इस एंगल को आप दरकिनार नहीं कर सकते हैं। Tahira, you should also listen to this. ये कौन कर रहा है? ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी का माइनॉरिटी डिपार्टमेंट। पराचा साहब बहुत ध्यान से सुनिएगा, ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी का माइनॉरिटी डिपार्टमेंट इस कार्यक्रम को कर रहा है, ठीक है। उसमें बुलाता है Kanhaiya Kumar को, उसमें ये माइनॉरिटी डिपार्टमेंट बुलाता है शहला रशीद को। आप कहते हैं वो आरोपी है, ठीक है। मैं कहती हूं politics जो है परसेप्शन है। इन दोनों को बुलाकर महमूद पराचा, आप जानते हैं बार बार मौका मिलता है, ये माइनॉरिटी डिपार्टमेंट और ज्यादा परेशानी क्रिएट नहीं कर रहा है क्या? इन दोनों को इग्नोर नहीं किया जा सकता था? ये ये क्या सुरखाब के पर लगाए हुए आए हैं दोनों, जो इनको लाएंगे तो वोटों की भरमार आएगी, माइनॉरिटी डिपार्टमेंट में बाहर आएगी। कौन है ये दो लोग और क्यों माइनॉरिटी डिपार्टमेंट को इनकी जरूरत है?
रूबिका लियाकत जी, वोटों की बाहर आएगी या नहीं आएगी ये तो एक पॉलिटिकल प्रश्न है जो कि किसी पॉलिटिकल पार्टी से पूछा जाना चाहिए, लेकिन मैं बुनियादी बातें बताना चाहता हूं जो हैं। सबसे पहले, अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी भारत के संविधान के प्रति पूरी तरह से सीरियस नहीं है और उसको धोखा देती आई है तो वो है बीजेपी। पहली बात तो ये है। अगर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी पे, पर मैं ये भी बात फिर भी कहूंगा कि क्योंकि उन्होंने दिखाने के लिए ही सही, लेकिन संविधान के ऊपर अपना आ, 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 वो ओथ ले रखी है एज ए पॉलिटिकल पार्टी, तो उनके ऊपर भी शक करना तो जायज है, लेकिन इतना ज्यादा शक करना उनके ऊपर भी जायज नहीं है। किसी भी और पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर भी शक करना तो पहले ही गलत बात है, क्योंकि सभी संविधान की शपथ लेकर ही पॉलिटिकल पार्टी दर्ज कराते हैं भारत के संविधान के तहत ही चलने के लिए।
पराचा साहब, ये क्या ज्ञान दे रहे हैं आप? मैंने आपसे जो सवाल पूछा उसका बहुत सीधा सा सवाल है।
तो पहली बात तो बुनियादी ये गलत है कि कांग्रेस के
नहीं
मैं आ जाऊं, क्या बोल रहे हैं?
माइनॉरिटी सेल हो या कोई, मैं ज्ञान बहुत जरूरी है ये, मैं मैं उसका सीधा सवाल, रूबिका जी आपको अगर सीधा सवाल चाहिए तो आप एक कंप्यूटर मंगा
नहीं नहीं, ये कैसा ज्ञान है, मुझे तो नहीं समझ में आ रहा है।
ये ज्ञान rahul gandhi को दीजिएगा, उनके लिए जरूरी है।
लीजिए, उसमें सवाल जूक बॉक्स की तरह पैसे डालिए, वो आपका गाना सुनाएगा।
rahul gandhi के सामने
अच्छा सर, आप आप गोल गोल घुमाते रहे, आप गोल गोल घुमाते रहे।
वैसा नहीं होता ना। आप हमें तो अपनी बात कहने का मौका दीजिए अगर आप समझती हैं कि हम इस लायक हैं।
अरे संविधान में विश्वास तो वो नहीं रखते हैं ना, वो नहीं रखते हैं ना जो जो देश के टुकड़े करने के नारे लगाते हैं और अपने आप को लिबरल बुलाते हैं और उसके बाद कहते हैं कि हम आजाद हैं, हमारे लब आजाद हैं, हमारे बोल आजाद हैं।
अब मेरी बात सुनिए, तो पहली बात तो यह है, गोल गोल नहीं, गोल गोल नहीं घुमा रहे, आपका सवाल ही गोल गोल है ना। आप कांग्रेस पार्टी या किसी भी पार्टी पे आप, अरे कोई नारे नहीं, आप बिल्कुल घुमा नहीं, ये आप गलत बोल रही है ना।
अरे उनके खिलाफ बोलिए ना आप।
आपको ये बोलने आपको ये बोलने का आपको ये बोलने का कोई अधिकार नहीं है कि वो लोग देशद्रोह के नारे लगा रहे थे, क्योंकि आपको पूरी पूरी फैक्ट्स का पता नहीं है।
रूबिका जी, बीजेपी में लब किसके आजाद हैं? आप
फैक्ट्स का पता हमें है, हमसे पूछिए, हम बताएंगे आपको।
अरे कौन लोग, मैंने नाम लिया किसी का? कौन लोग? आप लोग ये खेल मेरे साथ मत खेला कीजिए।
आपको ये कोई अधिकार नहीं है कि कोई भी देशद्रोह का नारा लगा।
कौन लोग, कौन लोग?
मैं मैं आपको किसी के ऊपर भी, हाँ किसी के ऊपर भी, किस किसकी चर्चा कर रही हैं आप, किसकी चर्चा कर रही हैं आप, किसकी चर्चा कर रही हैं आज आप?
मैंने नाम लिया, मैंने नाम लिया क्या? किसका नाम लिया बताइए, किसका नाम लिया मैंने? नहीं, किस चीज की, मैंने किसका नाम लिया? पूरी की पूरी की पूरी डिबेट को रिप्ले कर दीजिए आप।
यही तो है ना, ये होता है गोल गोल रूबिका जी, ये होता है गोल गोल घुमाना, ये होता है गोल गोल घुमाना।
एक सेकेंड, मैंने ये कभी नहीं कहा है कि उनने नारे लगाए कि नहीं लगाए।
आपकी सारी चर्चा आपकी सारी चर्चा आपकी सारी चर्चा दो लोगों के ऊपर है और आप कह रही हैं आपने नाम नहीं लिया किसी का।
आरोपी है, आरोपी थे, आरोपी हैं।
ये है गोल गोल घुमाना, ये होता है गोल गोल घुमाना।
आप मुझे ये बताइए, नहीं आप मुझे कह रहे हैं कि आपको कैसे पता उन लोगों ने नारे लगाए?
अब आप आरोपी होने का मतलब समझिए, आरोपी होने का मतलब समझिए आप।
अरे मैं ये कह रही हूं, सुनिए आप मेरी बात, सुनिए आप मेरी बात, नारे लगे कि नहीं लगे?
आरो अरे फिर वही, आप भी हमें नहीं बोलने देंगी।
नहीं नहीं रूबिका रूबिका
आर एस एस के तो पेट में
नारे लगे कि नहीं लगे?
जी,
दर्द होता है हमें बोलते हुए, आप भी नहीं बोलने देंगी।
नारे लगे कि नहीं लगे?
आर एस एस के तो पेट में दर्द होता है हमें नहीं बोलने देने के लिए। आप हमें नारे लगाए, जो हमारा केस है वो आर एस एस के लोग
ओ अच्छा, अब अब आप रूबिका लियाकत को आर एस एस, नहीं नहीं, वेरी गुड पराचा साहब, आप रूबिका लियाकत को आर एस एस से जोड़ दीजिए आप। वेरी गुड पराचा साहब, वेरी गुड।
स्पेशल सेल जो है ना, अब आप सुनिए आगे आगे सुनिए
नहीं, अब मैं आर एस एस का
हाँ रूबिका जी
आगे
एजेंट आपको दिखाई दे
आप भी
सुनिए, दिल्ली पुलिस की
रही हूं।
क्लाइमेट,
स्पेशल सेल है ना, नहीं वेरी गुड तो है, यही बात तो है ना।
मैं देश की बात करूं तो आर एस एस का एजेंट हो जाती हूं मैं। हाँ, अगर मैं किसी के ऊपर चार्जशीट दाखिल हुई है उस पर सवाल करूं तो बीजेपी का एजेंट हो जाती हूं मैं।
आप क्योंकि आप जो कहें वो सच, हम जो कहें वो झूठ, ये कोई तरीका है आप लोगों का? आपका और आर एस एस का कोई तरीका है ये? आप जो कहें झूठ, आप कोई भी झूठा इल्जाम लगाएं वो सच, हम सच बोले तथ्यों के आधार पर तो वो झूठ, ये कोई तरीका है आपका?
नहीं, क्या मतलब आर एस एस का तरीका? रूबिका लियाकत का तरीका है और रूबिका लियाकत आर एस एस से नहीं चलती है।
रूबिका लियाकत आर एस एस से नहीं चलती है, इस देश से चलती है।
मैं तथ्यों के आधार पर बताता हूं आपको। बिल्कुल, आप कैसे Kanhaiya Kumar पे देशद्रोह का बात कर सकती हैं?
आप लोगों ने आर एस एस को बड़ा बनाया है, आप लोगों ने इस देश से आर एस एस को ज्यादा बड़ा बना दिया है।
Kanhaiya Kumar के ऊपर और शैला राशिद के ऊपर देश का देशद्रोह होने का आरोप का लांछन कैसे लगा सकती हैं आप?
आप लोगों की वजह से यहां पर बहस ये करनी पड़ती है। मेरे सवाल का सीधा जवाब देने में कतराते हैं आप।
ये बताइए पहले, क्या अधिकार है आपको? क्योंकि आप एक एंकर हैं, क्योंकि आप एक एंकर बन गई हैं तो Kanhaiya Kumar जैसे रिस्पॉन्सिबल आदमी पे देशद्रोह का इल्जाम लगाएंगी?
आपको क्या अधिकार है रूबिका लियाकत को आर एस एस का एजेंट कहने का? क्या अधिकार है आपको? खबरदार पराचा साहब, रूबिका लियाकत एक एक इंडिपेंडेंट एंटिटी है।
क्योंकि एक झूठी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जिसको जिस क्या उसका पूरा अधिकार है। मैं आपको तथ्य बता रहा हूं, इसलिए अधिकार है।
खबरदार जो आपने मेरे सवाल करने के किसी भी राइट को किसी और ऑर्गेनाइजेशन और इंस्टीट्यूट से जोड़ा तो।
मैं आपको ये तथ्य बताता हूं, ये तथ्य बताता हूं मैं कि इस स्पेशल सेल दिल्ली पुलिस के खिलाफ हमने बहुत मुकदमे किए हैं। इस स्पेशल सेल दिल्ली पुलिस के खिलाफ कई न्यायिक फैसले आ चुके हैं कि झूठा फंसाती है आरोपों को और अपने राजनीतिक गुरुओं के कहने पर झूठे मुकदमे बनाती है।
सवाल मेरा सीधा है, जवाब घुमा फिरा कर आप देते हैं।
ये स्पेशल सेल की है, ये हम तथ्यों पे बोल रहे हैं, ये तथ्य हैं।
वन ऑन वन हो गया सर, मुझे बिल्कुल नहीं पसंद है पर्सनल फाइट में आना। आपने वन ऑन वन कर दिया पराचा साहब,
हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ये बोलते हैं कि सी बी आई जो है इन्वेस्टिगेशन ठीक नहीं करती है, ये तथ्य है इस देश की।
वन ऑन वन कर दिया आपने जबरदस्ती का।
नहीं, आप हमारी बात नहीं सुन रही तो आप भी आर एस एस की तरह हैं, आप हमारी बात तो करने दीजिए।
हाँ बहुत बढ़िया, हाँ हाँ। और फिर कहेंगे देश में असहिष्णुता देखिए कैसे फैल फैल रही है।
कोई नहीं, आपने हमें एक शब्द नहीं बोलने दिया इत्मीनान से, क्योंकि आप बीच में बोली जा रही हैं।
देश में रहना जो है बहुत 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 ज्यादा परेशानी का सबब बन गया है।
हमारी बात सुनिए ना, हम सब धराशायी कर देंगे ये झूठा नाटक। हम ये सारा झूठा नाटक जो है ना आर एस एस का ढकोसला, क्योंकि वो फेल हो गए।
यहाँ आप मुझ पर आरोप लगा रहे हैं और डरे हुए आप अपने आप को कहते हैं पराचा साहब।
नरेंद्र मोदी जी राफेल में पैसे लेते पकड़े जा रहे हैं।
मैं आपको मैं आपको सवाल करूं तो मैं आर एस एस का एजेंट हो जाती हूं।
जब ये आ गया है ना तो तो सुनिए आप, आप हमें एक शब्द नहीं बोलने देंगी, क्योंकि हम जानते हैं, हम जानते हैं कि हम तथ्य रखेंगे और आप नहीं सुन सकती वो, हम जानते हैं इस बात को।
लगातार बोले जा रहे हैं और बोल रहे हैं एक शब्द बोलने नहीं दे रही हूं, ये लगातार बोले जा रहे हैं और एक शब्द बोलने नहीं दे रही हूं।
आप आप हमें लगातार बोलने पे मजबूर कर रही हैं, क्योंकि आप बोले जा रही हैं
कबूतर की तरह बिहेव मत कीजिए कि बिल्ली को सामने देखकर आंख बंद
रूबिका
ना लगातार।
कर दे।
आप क्यों हमें बुलाती हैं?
जी मैं कुछ कह सकता
यदि आप हमें दो मिनट इत्मीनान से नहीं सुन सकती, यदि यदि तथ्य नहीं सुन सकती हैं आप दो मिनट इत्मीनान से, तो क्यों बुलाती हैं आप हमें?
दो मिनट नहीं, मैं एक मिनट देती हूँ और मैं टाइमर ऑन कर रही हूँ। बहुत हो गया सर, मुझे ये ये मुझे ना बहुत मैं, मैं बहुत इरिटेट हो जाती हूँ सर।
दीजिए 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 देखिए फिर,
मेरे सवालों को लेकर मेरे सवालों को लेकर जब जवाब नहीं होता है, आप
नहीं नहीं रूबिका जी, मैं तो ये
अरे
मुझे किसी के साथ
समझता
कोई भी इरिटेट,
जोड़ने की
हूं कि आप अब
हमारे
कोशिश करते हैं ना,
एक
तथ्यों
I get really
tribal
से कोई भी इरिटेट होगा।
irritated, I really get
जर्नलिस्ट हो गई उनके हिसाब से।
मेरे पास
irritated,
आपने मुश्किल
जवाब है, मैं देता हूं आपको,
क्योंकि मैं किसी से नहीं जुड़ी हुई और
सवाल जो पूछ लिया,
मैं देता हूं
मुझे बिल्कुल नापसंद नहीं है।
महमूद प्राचा के पास कोई
आपको, मैं जवाब देता हूं ना,
मुझे ये आरोप बिल्कुल
जवाब नहीं है
दीजिए टाइम तो दीजिए, एक
नापसंद है, मैं पहले बता देती हूं।
तो आप आर एस एस की वर्कर
मिनट का टाइम दीजिए, चलिए
देश के साथ थी, हूं, हमेशा
हो गई।
एक मिनट का टाइम दीजिए, एक मिनट का टाइम दीजिए।
खड़ी रहूंगी और नहीं डरूंगी आपसे सवाल पूछने में पराचा साहब।
आप आपको तो ABP
Now I am giving you one minute.
बिल्कुल नहीं है, ये गलत बात है।
न्यूज और आप पे ये प्रश्न लगाते हैं बैठ के, ये
आप आर एस एस वालों को ज्यादा टाइम देती हैं,
आई छोड़ दीजिए
तो बिल्कुल
इनके पास गौरव
सर,
बर्दाश्त नहीं
भाटिया जी के पास कोई जवाब
छोड़ दीजिए, आप मुझे
होना चाहिए,
नहीं है, आप उन्हें बचाती हैं,
बोर कर रहे हैं।
शर्म आनी चाहिए।
आप बचाती हैं गौरव भाटिया जी को, अभी आप इनको बचाएंगी, राजीव पांडे जी को बचाती हैं आप।
हाँ, गौरव भाटिया खुद जानते हैं, खुद जानते हैं। एक तो
नहीं पराचा साहब,
अरे भैया, आप एक काम
डिबेट देखा दीजिए आप,
मैं
हमें बात कर, एक मिनट
कीजिए,
इनको कुछ जवाब देना
तो बोलने दीजिए,
राहुल
चाहता हूं, अभी तक मैंने कुछ
और वो इतने
गांधी सामने खड़े
नहीं कहा है।
कमजोर
एक एक
हो गए, उनको भगा दे
नहीं है कि मैं बैठ के
मिनट तो बात करने
तीन
यहाँ पर उनको बचाने
दीजिए।
मिनट में।
लगूंगी।
यही हमारा सबसे बड़ा सबूत है।
रूबिका जी अपना
आप हमें
नहीं, मैं इस पर कुछ कहना
काम करती हैं बखूबी
साठ सेकंड अकेले में
चाहता हूं, अभी तक मैंने
और
नहीं बोलने देंगी,
पराचा साहब मैं मैं
हमसे भी मुश्किल प्रश्न
नहीं
मैं आपसे
पूछती है, हमें
बोलने देंगी, हम
एक सवाल पूछ रहा
कोई दिक्कत नहीं
जानते हैं इस बात को।
हाँ
हूं छोटा सा।
होती।
लगाइए आप यहाँ पर
हम रूबिका जी को
आप
कन्हैया को और शहला
ट्राइबल
बोलने नहीं देंगी ना हमें,
रशीद को बचाने के
जर्नलिस्ट नहीं बनाएंगे
साठ सेकंड नहीं बोलने
चक्कर में
rahul gandhi की तरह।
देंगी।
आप मीडिया पर आरोप लगाइए, बचाने के चक्कर में आप उसे आर एस एस का एजेंट कह दीजिए।
सबसे पूछ लीजिए, सबसे पूछ लीजिए,
इसमें
आपको मोदी ना पसंद हो, आपको बी जे पी ना
बिल्कुल लगाएंगे।
दो बातें
जो
पसंद हो, इसका
ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
जो जो इंस्टीट्यूशन झूठ बोलेगी और जिसको दर्शक देख रहे हैं आपके, बिल्कुल लगाएंगे इल्जाम।
मतलब ये नहीं है कि आप एंकर के ऊपर सवाल उठाने लग जाए।
हम
हाँ, क्या क्या
नहीं नहीं
आप ही लगा सकती हैं
क्या हो जाएगा
महमूद भाई,
झूठे इल्जाम, गौरव
इल्जाम लगाने से?
महमूद भाई वो
पूरा
भाटिया ही लगा सकते हैं
डीरेल हो रहा
देश देखता है।
झूठे इल्जाम, आर एस एस ही लगा सकती है झूठे इल्जाम।
है पूरा, फिर डिबेट डीरेल हो रहा है।
हम सच्ची बात भी नहीं कह
And here I start,
Paracha साहब, it is
सकते,
here I start,
derailing.
हम सच्ची बात भी नहीं कर सकते।
timer is on, timer is on, keep saying whatever you want to say.
पूरे देश के जिम्मेदार आप और आर एस एस नहीं है। R S S ने बावन साल तक संविधान का उल्लंघन किया है।
एक मिनट के बाद एक शब्द नहीं बोलने दूंगी महमूद पराचा मैं आपको।
Here it starts.
आप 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 चुप हो जाइए जब टाइमर ऑन कीजिए, आप चुप हो जाइए फिर टाइमर ऑन कीजिए। आप आप बोल लीजिए। देखिए ये जो स्पेशल सेल है ना दिल्ली पुलिस की, इसके बारे में कई न्यायिक फैसले आ चुके हैं कि ये झूठे आरोपों में लोगों को फंसाती है, एविडेंस क्रिएट करती है।
अरे टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ
ये है इसका कैरेक्टर स्पेशल सेल का। हम रिकॉर्ड पे बोल रहे हैं, हमने बहुत केसेस किए हैं इनके खिलाफ, हमें पता है, एक नहीं अनेकों मुकदमों में। तो ऐसे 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 इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को तीन साल लग गए ये चार्जशीट फाइल करने के लिए, और वो ये भी भूल गए कि सैंक्शन लेके जाना पड़ता है।
स्पेशल सेल छोड़िए, rahul gandhi के चरित्र पे आप बोल नहीं पाएंगे।
कोर्ट ने इन्हें धक्के मार के निकाला, मजिस्ट्रेट की कोर्ट ने, कि आपको यह भी नहीं पता कि सैंक्शन लेके आना था।
पेशे से आप एक वकील हैं, लेकिन कांग्रेस के प्रवक्ता ज्यादा लगते हैं।
क्यों नहीं ले रहे सैंक्शन? क्योंकि इनके पास कोई तथ्य नहीं है।
हाँ,
ये सिर्फ tv डिबेट्स के लिए, tv डिबेट्स के लिए और प्रेस के लिए ये सारा नाटक करती है स्पेशल सेल दिल्ली पुलिस।
इस पे आप नहीं बोलेंगे।
और हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने खुद बोला है कि सी बी आई तक झूठे मुकदमे बनाती है, जैसे अभी अभी परसों बोला है।
अलगाववादी के साथ राहुल गांधी खड़े हैं, माओवादी के साथ राहुल गांधी खड़े हैं, आतंकवादी को
तो ये है जो
All right, stop
माओवादी बोला जाता है
बची है प्रतिष्ठा हमारी
stop,
तो कांग्रेस
इन्वेस्टिगेशन।
एक मिनट खत्म।
दो बातें ऐड करना चाहूँगा।
अब अब एक सेकंड, ए, एक मिनट हो गया, हो गया, हो गया। पराचा साहब वैसे ही पांच मिनट ले लिए।
वो नहीं दिखाई देगा आप राजकुमार की आंखों।
आज डिबेट रूबिका लियाकत वर्सेस महमूद पराचा ज्यादा दिख रही थी। एक सेकंड, आप मेरी बात सुन लीजिए। आप ना वकील से ज्यादा मुझे अभी कांग्रेस के प्रवक्ता लग रहे हैं, और इसलिए कह रही हूं क्योंकि इतनी लंबी पूरी जो आपने बयानबाजी की है उसमें
बिल्कुल,
सच बोलने वाला आपको हमेशा आजकल बीजेपी के खिलाफ लगेगा।
कांग्रेस का सी तक नहीं बोले हैं, कांग्रेस का सी तक नहीं बोले हैं।
जो भी व्यक्ति सच बोलेगा वो आर एस एस बीजेपी के खिलाफ लगेगा।
अभी कहा संविधान में विश्वास है, लेकिन आपको
ये तो आज का सत्य है,
रूबिका जी, मैं इस डिबेट में
सी बी आई में विश्वास नहीं है।
ये आज का सत्य है।
मैं मुझे ब्रेक लेना है, मुझे ब्रेक लेना है, बीस सेकंड
मैं एक मिनट, महमूद पराचा साहब, मेरी मेरा मेरा एक सवाल है। देखिए, कांग्रेस पार्टी पर यह सवाल उठाना
मैं रूबिका जी इसके बाद कुछ कहना
आ
बावन
चाहूंगा।
कि
रही हूँ गौरव भाटिया।
साल तक इन्होंने भारत का झंडा नहीं उठाया हाथ में।
कांग्रेस पार्टी पर यह सवाल उठाना कि Kanhaiya Kumar जिस पर देशद्रोह का आरोप है उसको बुलाए, देखिए कांग्रेस पार्टी इसके लिए बनी हुई है। देश का बंटवारा कांग्रेस पार्टी ने किया और आप देश के बंटवारा करने वाले नेहरू जी को प्रधानमंत्री बनाए।
श्यामा प्रसाद मुखर्जी कौन से कौन
जो एक मिनट जवाब बोले तो मैं नहीं बोला।
एक सेकंड, ये क्या बोल रहे हैं आप?
से
इसके बाद सुनिए,
ये
श्यामा प्रसाद
आपने
क्या बोल रहे हैं आप?
मुखर्जी कौन से कांग्रेसी थे
जम्मू कश्मीर में
ये क्या बोल रहे हैं आप?
भाई?
आपने बंटवारा किया, आपने
है श्यामा
ये क्या, मुझे ब्रेक लेना
पूरे देश को
प्रसाद
है सर, ये
खत्म किया,
मुखर्जी और जिन्ना,
क्या ज्ञान दिए जा रहे हैं आप बेफालतू का?
आपने पंजाब में आग लगाया।
जिन्होंने देश का विभाजन
देखिए कांग्रेस
लाल, एक सेकंड
किया, ये क्या बात
पार्टी,
सर, मुझे बड़ी खबर आ गई है, बड़ी खबर आ गई
कर रहे बैठे हुए।
मेरे क्यों नहीं आप बोलना?
है। यहाँ चर्चा हो रही थी, लड़ाई नहीं, चर्चा हो रही थी, और निशांत वर्मा एक बढ़िया पॉइंट उठा गए। मैं चाहती हूँ गौरव भाटिया उस पॉइंट को सुने आप, और चूंकि he has the liberty of being in studio और वो ये बात कह चुके हैं और मुझे लगा कि ये डिबेट होना चाहिए, जब डिबेट इस पर हो रही है तो हर पक्ष पे होना चाहिए। गौरव भाटिया, यहाँ पर आता है वो मसला जिस पर मैं डिबेट चाहती हूँ। निशांत,
गौरव भाटिया जी, जहां तक बात आती है बहुत सिंपल कि किसी आरोपी को इतना ज़्यादा मान सम्मान नहीं देना चाहिए, तो आडवाणी साहब की बात तो छोड़ दीजिए, आप बताएं कि कल्याण सिंह साहब जो आरोपी रहे और जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट की अवमानना करी, उनको आपने गवर्नर बना दिया। आप देखें तो उमा भारती जी से लेकर के कई लोग मिनिस्टर्स हैं जो खाली आरोपी नहीं, कई लोग तो सज़ा जिनको हो चुकी है। और बहुत इंपॉर्टेंट बात तो ये भी है कि ज़ाकिया जाफरी केस के अंदर कौन सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस के अंदर नाम है वो बताने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन आदित्यनाथ साहब जो इतने बड़े क्रिमिनल चार्ज रहे, उनको आपने सी एम बना दिया, और आज आप बात कर रहे हैं एक सिंपल सी चार्जशीट की जो अभी तक दाखिल भी नहीं हुई।
गौरव भाटिया now reply. Nishant Verma, Gaurav Bhatia screen पर।
हाँ बिल्कुल रूबिका, रूबिका जी देखिए, मुझे अच्छा लगता है कि जब कांग्रेस के प्रवक्ता भाग खड़े होते हैं और निशांत वर्मा जी जैसे लोग आते हैं और उनकी फील्डिंग और बैटिंग करते हैं। एक बात मैं बिल्कुल स्पष्ट कहूंगा, जहां तक भारतीय जनता पार्टी की बात है ना, आप ही लोग आके कहते हैं जो देश विरोधी ताकतें हैं उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होती है, तो मैं आपको एक तीन चार चीजें बता रहा हूं, आप ध्यान दीजिएगा। जब बुरहान वानी को मारा गया तो कांग्रेस के सैफुद्दीन सोज ने कहा कि भैया हीरो है ये, इनको क्यों मारा गया, ये आतंकवादी नहीं था।
सवाल का जवाब नहीं देंगे, सवाल का जवाब नहीं देंगे।
अभी जब माओवादी अरेस्ट हुए थे, आप न्यायालय की प्रक्रिया की बात कर रहे हैं निशांत जी, rahul gandhi ने कहा था कि लोकतंत्र खतरे में आ गया है, इनको क्यों अरेस्ट किया गया है।
मेरा सवाल बहुत सिंपल था भाटिया साहब, मेरा सवाल बहुत सिंपल था सर। फिर आप कहते हैं कि मैं बीच में बोलता हूं।
और ये जब टुकड़े, निशांत जी अगर आपने प्रश्न किया है ना, उत्तर उत्तर मैं दूंगा, उसका उत्तर भी दूंगा, लेकिन लेकिन मैं चुनावी रैली नहीं, मैं आप जैसे लोग के मुंह पे मुंह तोड़ जवाब दूंगा।
आपने आदित्यनाथ को सी एम कैसे बना दिया? देखिए, आप यहां पे चुनावी रैली मत बनाइए, आप चुनावी रैली मत बनाइए। ये आपकी कंपनी की एनुअल जनरल मीटिंग नहीं है जहां सिर्फ आप बोलेंगे। यहां पे आपको बहुत सीधा सवाल पूछा, शालीनता से सुन रहे थे, आप जवाब नहीं दे रहे हैं।
अलगाववादियों के साथ आप खड़े हैं, रोहिंग्या के मुस्लिम के साथ आप खड़े हैं, आप आतंकवादियों के साथ खड़े होंगे और मैं बिल्कुल जवाब आपके मुंह, rahul gandhi टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ खड़ा है और आपके जैसे लोग हैं जो शर्मसार करते हैं देश को।
चलिए इतना बोल दीजिए नाथूराम गोडसे मुर्दाबाद, चलिए इतना बोल दीजिए, मान लेंगे। चलिए इतना बोल दीजिए नाथूराम गोडसे मुर्दाबाद, चलिए बोल दीजिए।
महात्मा गांधी जी जो अहिंसा के पुजारी थे, उनकी पुण्यतिथि पे बुला
नहीं तो गौरव भाटिया, नाथूराम गोडसे मुर्दाबाद कहने में किसी को
शर्मसार
किसको रहे?
क्या दिक्कत हो सकती है?
आप जैसे लोग कर रहे हैं ना, सीधे सवाल
शर्म आनी चाहिए आपको।
नाथूराम गोडसे नाथूराम गोडसे के अगेंस्ट खड़े होने में, उसे मुर्दाबाद कहने में किसी को क्या दिक्कत हो सकती है?
का सीधा जवाब देते, या पीछे लिखा है सीधा सवाल, सीधा सवाल।
गौरव भाटिया, तकलीफ हो जाएगी नाथूराम गोडसे को कंडेम करने में किसी को तकलीफ हो जाएगी?
हाँ, एक मिनट, नाथूराम गोडसे मुर्दाबाद सौ बार कहा हुआ है, नाथूराम गोडसे मुर्दाबाद सौ बार कहेंगे,
आप बोलिए, अभी
मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि
आप
महात्मा गांधी
डिबेट नाथूराम गोडसे
बोलिए कि आप नाथूराम
जिंदाबाद कहेंगे,
पर है क्या?
गोडसे
लेकिन निशांत वर्मा
निशांत वर्मा जी,
मुर्दाबाद बोलते हैं, बोला
जी जैसे लोग
चलो बोल दिया, अब
नहीं नहीं
हुआ है, ये
आके कांग्रेस के
नहीं, मुझे एक बात बताइए,
एडजेक्टिव गलत है।
प्रवक्ता आपके चैनल,
आज का जो पूरा का पूरा
अब क्या
आपको उत्तर
डिबेट
निशांत वर्मा
आपने
है,
आगे बढ़िए ना,
आदित्यनाथ को सी एम
मिला?
आगे बढ़िए ना,
बना दिया,
नाथूराम गोडसे को सौ बार मुर्दाबाद कहेंगे, महात्मा गांधी जिंदाबाद कहेंगे।
नाथूराम गोडसे मुर्दाबाद, अब आगे बढ़िए, अब आगे बढ़िए, अब आगे बढ़िए, महात्मा गांधी की बात करेंगे निशांत वर्मा, अब आप कुछ भी नहीं बोल पा रहे हैं, जुप।
है? फालतू फालतू चर्चा को इधर उधर डीरेल कर रहे।
क्यों नहीं बोल पा रहा हूं?
बुरहान बुरहान वानी को हीरो बनाते हैं, rahul gandhi टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ खड़ा हो जाता है।
सवाल खड़ा का खड़ा है, आदित्यनाथ को सी एम कैसे बनाया? गौरव भाटिया साहब
इनको शर्म आनी चाहिए।
तो आप ये कह रहे हैं Kanhaiya Kumar को सी एम बनाएगी कांग्रेस?
चुल्लू भर पानी रखिए
बिल्कुल नहीं, वो सवाल ही नहीं
हाँ,
अपने स्टूडियो में, उसी में
है। सवाल
Kanhaiya Kumar को
डूबना चाहिए इनको।
बीजेपी को बहुत सिंपल है,
Kanhaiya Kumar को चुनाव लड़वाएगी
अरे कहाँ है
आदित्यनाथ को
कांग्रेस?
कांग्रेस के प्रवक्ता?
आपने सी एम कैसे बनाया?
बेगूसराय सिर्फ
अगर आप
रूबिका जी आप बताइए,
गोद में ले लेगी?
किसी के खिलाफ चार्जेस को लेके
बीजेपी का प्रवक्ता
नहीं देखिए निशांत
इतनी
आपके सामने बैठा है,
जी, निशांत जी मेरी एक
बात करते हैं,
कहाँ है कांग्रेस का प्रवक्ता?
बात सुनिए, आप बहुत बोल रहे हैं तब से, मुझे मेरा एक सवाल है।
वो बालक पचास साल का बालक rahul gandhi नफरत करता है नरेंद्र मोदी जी से, तो देश के खिलाफ खड़ा हो जाएगा।
देखिए, Kanhaiya Kumar सडनली एक
सुनिए, आप
मे,
कौन देश के
सुनिए,
मेरा
खिलाफ खड़ा हो जाएगा?
हाँ सुनिए
मेरा मेरा क्या कहना है, आज का
आप बताइए ना,
सुनिए
जो डिबेट है, निशांत जी
आदित्यनाथ को सी एम कैसे बनाया?
ट्वीट पढ़ दूं मैं आपको।
निशांत जी एक लाइन एक लाइन
जल्दी जल्दी, एक सेकंड, बाकी बैठे हुए ना
बताइए ना, सी एम कैसे बनाया?
निशांत जी मैं एक लाइन कहना चाहता हूं।
गैंग के पास गया,
कितने चार्जेस थे?
निशांत जी मेरी बात सुनिए, ऐसा है कि आज का जो डिबेट है वो
Kanhaiya Kumar के साथ खड़ा हुआ था तो कहता है
अरे
Kanhaiya Kumar
कि देश की
अटेम्प्ट टू मर्डर वाले
के,
आजादी खतरे में है।
को सी एम बना देते हो आप, और फिर बाद में केसेस ड्रॉप करा
अरे क्या यार, अच्छा सुनिए सुनिए निशांत
अरे
देते हो।
जी, निशांत जी
ये आपका तरीका, ये आपका चाल
छोड़िए आप,
प्रियंका
चरित्र
छोड़िए निशांत
प्रियंका
और चेहरा है।
वर्मा, जाके कांग्रेस ज्वाइन करिए तुरंत।
प्रियंका टिब्रेवाल हमारे साथ जुड़ गई। एक नया चेहरा है ना सर, एक नया चेहरा डिबेट में आया।
कहां से जाइएगा कांग्रेस हेडक्वार्टर ज्वाइन करिएगा, आप विश्लेषक नहीं है,
अब मैं उनकी बात सुन लूं, मैं उनकी बात सुन लूं। एक सेकंड गौरव
माया कोडनानी
पहले रूबिका जी मुझे एक मिनट बोलने दीजिए।
भाटिया, एक सेकंड एक सेकंड
स्मृति स्मृति ईरानी के
ऐसी
क्या है
एक सेकंड, आप
बोलूंगा
साथ।
कैसे खड़ी थी
सुन नहीं पा रही हूँ, इनकी इनके
Both of you stop.
Gandhinagar में स्टेज पे माया कोडनानी को आप
चिल्लाने की वजह से मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है।
Priyanka Tibrewal, प्रियंका तिब्रेवाल से बात कर लूं मैं
Smriti Irani के साथ खड़ा करते।
इन इनकी चिल्लाने की आवाज की वजह से मैं कुछ सुन नहीं पा रही हूँ।
अब, एक सेकंड, आप दोनों जेंटलमैन स्टॉप। नहीं प्रियंका, मैं खुद नहीं बोल पा रही हूं तो आप सुनेंगे क्या?
जी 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 बोलिए।
ना मैं बोल पा रही हूं ना आप सुन पा रही हैं। बहरहाल प्रियंका, चार्जशीट दाखिल नहीं हुई, यहाँ पर यह कहा जा रहा है। आपने आपने थोड़ी बहुत तो डिबेट समझ ही ली होगी, ये लोग मेरी बात ही नहीं समझ पा रहे हैं। मैंने डिबेट सिर्फ इसलिए की कि मैं कांग्रेस का स्टैंड जानना चाहती हूँ।
हाँ जी हाँ जी
कांग्रेस अगर कन्हैया और शैला के साथ है तो कह दे साथ है, और अगर नहीं साथ है तो कह दे नहीं साथ है।
जी
ये कंफ्यूज स्टेट ऑफ माइंड थोड़े चल सकता है कि आप पन्ने पर्चे इनविटेशन सब छाप ले, फिर उसके बाद अगर सवाल किए जाए तो आप कहें नहीं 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 वो नहीं आ रहे हमारे, हम तो हटा रहे हैं।
बिल्कुल।
क्यों भाई, दोगलापन क्यों?
नहीं देखिए, ये जो है ये ये बहुत ही सुविधावादी लोग हैं। ये जिस तरफ सुविधा होती है उस तरफ झुक जाते हैं। जब इन्होंने ये देखा कि इनको आ, कुछ विरोध करना है और सरकार का विरोध करना है, तब जाकर के आ, ये जो rahul gandhi है ये जे एन यू में जाकर के खड़े हो गए और इन्होंने कहा कि हम ऐसी सरकार को एंटी नेशनल मानते हैं जो एक कैंपस की आवाज को बाहर आने नहीं देती। अब जब चार्जशीट फाइल हो गई है और ये बात भी इनको याद दिलाई गई कि भाई इनके अगेंस्ट में सेडिशन चार्जेस है और चार्जशीट फाइल हो गई है, तब आखिरी वक्त पर इन्होंने नाम हटाया ताकि ये पॉलिटिकली करेक्ट रहें।
फिर झूठ बोल रहे हैं। कहां चार्जशीट फाइल हुई है मैडम?
तो ये जो सुविधावाद वाद की जो इनकी नीति है या ये जो जिस तरह से ये आ, ये बिहेव करते हैं,
मैडम कहां चार्जशीट फाइल हुई है? किस कोर्ट में? कोर्ट नंबर बता दीजिए। शेरावत साहब ने तो वापस भेज दिए, शेरावत साहब ने तो वापस भेज दिए।
तो ये जब ये
रुका जी, डिबेट आज चार्जशीट पर हो रहा है क्या?
ये जो बारह सौ छह सौ
नहीं तो जब वहां से ये बात की जाएगी तो जवाब
निशांत जी मुझे एक बात बताइए।
सारे इश्यूज
सही, जब
नहीं नहीं,
पर हो रही है ना बात।
आप कहेंगे कि चार्जशीट फाइल हो गई है तो मैं ऑब्जेक्शन
इश्यूज केवल एक है, कांग्रेस पार्टी ने पहले थूका और फिर
ये जो बारह
लूंगा।
उसको चाटा क्या?
सौ पन्ने का
सारे वकील होकर
मैं दूसरी
जो चार्जशीट
के गलत
में एक सिंपल
फाइल हुआ है,
बात बोल रहे,
ये बताइए,
सवाल है, क्यों कांग्रेस पार्टी ने, नहीं नहीं मेरी बात सुनिए,
गौरव भाटिया गलत बोल रहे, मैडम गलत बोल रही, आप गलत
सब एक साथ
नहीं नहीं
बोल रहे।
सब एक
आप मैडम चार्जशीट
अरे
साथ बोलिए,
जो
शेरावत साहब की
पर मैं हुई नहीं,
सब एक साथ बोलिए,
कोर्ट
मैं
न्यूज है
में
सब एक साथ
आपसे एक सवाल पूछ
चार्जशीट है,
बोलिए।
रहा हूं, क्या
Nishant, Nishant,
मजिस्ट्रेट साहब ने तो वापस भेज दिए,
डिबेट पर है?
Priyanka, all all of you, all of you, all of you,
आप शब्द का चुनाव गलत कर रहे।
debate केवल एक छोटी सी बात
आप कह रहे हैं कि फाइल हो गई, कहां
all of you, all of you,
पे है।
file हो गई भाई?
मेरी बात सुनिए
all of you, all of you.
Exhibit number बताइए।
अच्छा ठीक है, तो तो क्या, तो एक सेकंड,
निशांत जी, आप अननेसेसरी बात उठाते हैं।
अननेसेसरी बात आप
एक सेकंड,
कन्हैया कुमार,
करते हैं
एक सेकंड, एक सेकंड,
मेरा एक ही कहना है,
कि फाइल हो गई। अरे लीगल लीगल एंटिटीज होके
राजीव पांडे एक सेकंड रुकिए,
एक लाइन वो बोलने
झूठ बोलते हैं।
एक सेकंड,
नहीं दे रहे किसी को यहां बैठ करके।
अभी तक ये कोई एक्शन ऐसा ले नहीं पाए और
निशांत वर्मा रुकिए एक सेकंड, ताहिरा खान, Tahira Tahira रुकिए एक
Very sad.
टुकड़े टुकड़े गैंग तक का सवाल नहीं भेज पाए हैं ये।
सेकंड, प्रियंका आप भी रुकिए, प्रियंका आप भी रुकिए एक सेकंड। आप आप सब लोग या तो इस टॉपिक को समझना नहीं चाह रहे हैं या आप समझ कर भी अनजान बन रहे हैं। मैं मैं सिर्फ ये कहना चाह रही हूं कि आप लोग मान, निशांत बार बार आप ये कह रहे हैं चार्जशीट चार्जशीट चार्जशीट, तो आप ये कह रहे हैं कि Kanhaiya Kumar देशद्रोही नहीं है?
नहीं नहीं, मैं उस पर
मैं एक ही बात कह रहा
नहीं
आता हूं
हूँ फिलहाल,
बता दीजिए ना।
रूबिका जी, वो
मैं एक ही बात कह रहा हूँ, आपने
नहीं
टेक्निकल इशू है जो मोदी
फिर
सवाल किया मैं
को
कांग्रेस ने
जवाब दे रहा हूँ।
एक ही बात नहीं
विड्रॉ क्यों किया?
देखिए
सुरक्षा होनी चाहिए।
फिर
आपने सवाल किया मैं जवाब
मेरा, हाँ
कांग्रेस ने विड्रॉ क्यों किया
देता हूँ।
आप हाँ
इनविटेशन?
बार बार जो लीगल
आप मुझे
मुझे मेरा एक छोटा सा सवाल
एंटिटीज
सवाल इधर उधर मत
है, मेरा एक
बार बार बार
दौड़ाइए,
छोटा सा सवाल है,
बार जब legal
don't get into the
या तो कांग्रेस Party
एंटिटीज यहाँ पे कहते हैं
You tell me about the
Kanhaiya Kumar को
आपने
perception.
देशद्रोही मानती है या नहीं मानती है?
चार्जशीट की बात करी तो मैं जवाब दे दूंगा।
देशद्रोही।
जब वो नहीं मानती थी तो उन्होंने इनवाइट दिया, इनविटेशन आने के बाद उन्होंने
चार्जशीट के लिए इतने बड़े बड़े वकील अगर झूठ बोलेंगे tv पे तो मैं टोकूंगा।
तय करेगी जिसपे आप ट्रस्ट करते हैं, कोर्ट तय करेगी।
विड्रॉ किया। तो जानना चाहते हैं कि कांग्रेस पार्टी Kanhaiya Kumar और शहला रशीद को क्या चाहती है, क्या जानती है कि ये
देशद्रोही होंगे तो बिल्कुल उनको सजा दिलाई चाहिए।
देखो पांडे जी, आपका सवाल बहुत वैलिड, मैं जवाब दूंगा।
देशद्रोह के आरोप में है कि नहीं। देखिए, थूक करके चाटने की परंपरा कांग्रेस पार्टी की बड़ी बहुत पुरानी है।
हाँ, ये
हम
और एक
तो
ये नहीं
मिनट,
कांग्रेस बताएगी ना, ये
करेंगे, हम ये करेंगे।
और
हम आप, आप खुद बता दीजिए, कांग्रेस पार्टी Kanhaiya Kumar के साथ कल को चुनाव लड़ेंगे, कल को चुनाव लड़ेंगे, क्या कांग्रेस पार्टी समर्थन करेगी कि नहीं, इसकी बात करिए आप।
देखिए मेरा मेरा मेन ऑब्जेक्शन जो है कि आप इतने बड़े बड़े वकील बैठ करके tv पे झूठ बोल रहे हैं, और जब आप झूठ बोलते हैं तो मैं ऑब्जेक्ट करूंगा। गौरव भाटिया से लेके मैडम से लेके आप तक चार्जशीट का नाम लेके झूठ बोलेंगे
लालू प्रसाद यादव के चार्जशीट के बाद, लालू प्रसाद यादव
कांग्रेस पार्टी
तो मैं ऑब्जेक्ट करूंगा।
पर चार्जशीट होने के बाद
लेकिन
आप
उन्होंने सी एम पद का इस्तीफा
बीजेपी
झूठ बोलेंगे मैं ऑब्जेक्ट करूंगा।
दिया।
उस गैंग को
आप क्या चाहते हैं?
आप बताइए चार्जशीट
अभी जेल क्यों नहीं
आप आप क्या चाहते हैं?
का फाइल, आप ये
अरे
भेजा, ये आप बताइए
बोल कैसे सकते?
चार्जशीट पर आप डिबेट नहीं है, आप डिबेट ही नहीं
ना। आप सिर्फ सर्टिफिकेट
तो
समझ रहे हैं रूबिका जी
बांटोगे,
हर कोई चार्जशीट की
के।
आप सिर्फ बताओगे
वही
बात क्यों कर रहा है?
कौन देशभक्त है कौन
तो मैं कह रहा हूं, आप डिबेट को डिरेल कर रहे हैं।
मैं
मेरा कहना
देशद्रोही है।
नहीं कर रहा
आप
है
हूं, आप लोग कर रहे हैं।
सर्टिफिकेट बांटने के लिए आए हो,
कांग्रेस पार्टी को यह
आप लोग
आप
बताना
जैसे ही कहते हैं
एक्शन क्यों नहीं
पड़ेगा
कि चार्जशीट
लेते?
कि उन्होंने rahul
फाइल है मैं
आपने पता क्यों नहीं किया
gandhi ने इनविटेशन पहले
ऑब्जेक्ट करूंगा।
कौन लोग थे वो जो नकाब
क्यों भेजा,
तो भैया जहां
आके देश
rahul gandhi ने
चार्जशीट भी फाइल
टुकड़ा टुकड़ा
इनविटेशन क्यों भेजा
नहीं है वहां
करने का नारा लगा रहे
और फिर इनविटेशन
देशद्रोही कैसे बोल सकते
थे हमारे देश के
क्यों विड्रॉ किया।
हैं?
खिलाफ।
ये दो बातें हैं।
किस एंगल से आप बोल सकते हैं?
मैं एक सवाल आपसे पूछ रहा हूं, कांग्रेस ने इनवाइट किया कि नहीं?
आप बताइए, आदित्यनाथ के खिलाफ अटेम्प्ट टू मर्डर था, आपने मान लिया कि मर्डरर है?
अरे आप आदित्यनाथ, अरे डिबेट आदित्यनाथ पे नहीं है, तीन सौ चालीस विधायक के साथ आए हुए हैं, इसलिए छोड़ दे इस बात को।
आपने मान लिया? पहले बताइए, आपने माना कि नहीं माना?
ओके, आप रुकिए,
आपने आदित्यनाथ
आज का डिबेट Kanhaiya Kumar
आप रुकिए सर, दोनों
को murderer
पर है, let us fix that.
ने कर लिया debate, दोनों ने डिबेट कर
मर्डरर माना कि नहीं माना?
तो Congress versus BJP हो गया,
लिया। अब okay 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 ओके, एक सेकंड ताहिरा जी, ताहिरा जी एक सेकंड, पराचा साहब आ रही हूं मैं।
सहूलियत की राजनीति करते हैं,
इसमें कहाँ डिबेट हो पा रहा है साफ सुथरा?
Priyanka wait now, Priyanka wait, Priyanka wait. Tahira ji मुझे ये बताइए, एक सेकंड एक सेकंड ताहिरा जी, ये कह रहे हैं चार्जशीट नहीं आई है तो कैसे प्रूव हो गया कि वो देशद्रोही है?
Rubika जी
अब मैं उल्टा सवाल करती हूं, मैं उल्टा सवाल करती हूं, कांग्रेस को इन दोनों की क्या जरूरत है? ये दो बैसाखियां क्यों चाहिए जो फायदा कम और नुकसान ज्यादा पहुंचाए?
जी
क्यों चाहिए ये दोनों लोग जिनके ऊपर आरोप है?
रूबिका, मैं बिल्कुल कह रही हूँ कांग्रेस is in confusion की स्टेट में है, उसको खुद आके जवाब देना चाहिए था इस बात का।
हर स्टेट में कांग्रेस पार्टी यही कर रही है। गुजरात में जिग्नेश मेवानी और हार्दिक,
लेकिन क्या बीजेपी सिर्फ सर्टिफिकेट बांटेगी उस गैंग का जिसका बड़ा दम भर रही है कि टुकड़े टुकड़े किया, बड़ा इनको दुख हुआ। अरे दुख हुआ तो एक्शन क्या लिया तुमने? अभी तक पता क्यों नहीं किया, उनको जेल में
चार्जशीट फाइल हुआ है।
फिर वही झूठ बोल।
क्यों नहीं भेजा? सिर्फ कांग्रेस क्या कर रही है, कांग्रेस क्या
अरे चार्जशीट गया तो था, क्या
अब गया था,
कर रही है? अरे जरा जवाब दीजिए
आप मत बात कर रहे हैं?
ओके गौरव,
कांग्रेस को, आप क्या कर
फाइल नहीं हुआ सर,
प्रियंका,
फाइल नहीं हुआ तो
रहे हो?
वकील हो गया, आप
आप
चल रहा है इन्वेस्टिगेशन।
ऐसी बातें करते हैं।
मैं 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 दो मैं मैं
बांट रहे हो देशभक्ति देशद्रोही
एक एक
दोनों विमेन
का।
करके चिल्लाए ना
आखिर
पैनलिस्ट चाहती हूँ डिबेट
प्लीज,
देश के टुकड़े टुकड़े करने
के लिए। एक सेकंड गौरव भाटिया मैं आऊंगी, एक
प्लीज।
वाला गैंग
सेकंड।
हम लोग चिल्लाने
खुले कैसे घूम
प्रियंका,
के लिए नहीं आते हैं
रहा है?
प्रियंका
रूबिका जी।
आप बताइए, आप देशभक्ति की बात कर रहे हैं, टी डी पी के साथ सरकार बनाते हैं।
तिब्रेवाल और ताहिरा, प्रियंका और ताहिरा स्क्रीन पर आप दोनों डिबेट करें, सुनिए और कोई नहीं।
आप बताइए, ये जवाब आपको देना होगा अगर कांग्रेस का नुमाइंदा नहीं है यहाँ पे तो।
एक सेकंड आराम से सर, पहला सेशन जो है ना बहुत चीख वाला गया है, बहुत चीखने वाला। मैं और पराचा जी खूब लड़ लिया, ठीक है, खूब लड़ लिया आज हम। अब अब थोड़ा इत्मीनान से इस, इस मसले को समझ लेते हैं। ताहिरा जी, कांग्रेस कंफ्यूज है लेकिन हीरो बन रहे हैं ये दोनों, जिनसे मुझे कोई सहानुभूति नहीं है क्योंकि इनके ऊपर देशद्रोह का आरोप है।
नहीं, हम लोग लड़ नहीं रहे, डिबेट कर रहे हैं।
चाहे कोई कुछ भी कह दे, चाहे कितने पराचा जी आ जाए और मुझ पर आरोप लगा दे, मुझे इन दोनों से कोई सहानुभूति नहीं है। जब तक कोर्ट क्लियर नहीं कर देता है, they have nothing to do with it, as simple as that.
प्रियंका और ताहिरा आप स्क्रीन पर।
हाँ जी, मैं यही कहना चाहती हूँ, जैसे कि अभी आपने कहा कि कांग्रेस को इन दो लोगों की क्यों दरकार है, कांग्रेस को मैंने जैसे अब ये बता रही हूँ आपको कि बंगाल में हमारे यहाँ ममता बनर्जी ने एक रैली की थी अभी, तो जितने मोदी विरोधी हैं उनको सबको पूरे हिंदुस्तान से इकट्ठा कर लिया।
रूबिका रूबिका ये बताइए कि देशद्रोही अगर कोई ये नारा लगाएगा तो उससे किसकी सहानुभूति हो सकती है रूबिका?
सिर्फ उस, उसी तरह, बिल्कुल इसी तरह कांग्रेस को भी वे सारे लोग चाहिए जो मोदी विरोधी हो। उनको चाहिए कि भाई ऐसे Kanhaiya Kumar ले आओ, ऐसे ऐसे देशद्रोही ले आओ जो देश के विरुद्ध खड़े हो जाएं। तो मैं तो ये कहती हूँ कि ऐसे।
Some problem with your audio Priyanka, some problem with your audio. मैं ऑडियो ठीक करवाती हूँ, मैं आपकी आवाज़ बंद कर रही हूँ क्योंकि आ, वो आ, बीच में कुछ कुछ साउंड आ रही है जो आ, कानों को लग रही है। एक बार ठीक कर लेते हैं उसे, उसके बाद मैं आपके पास आती हूँ।
प्रियंका जी, प्रियंका जी, मोदी जी के खिलाफ बोलना देशद्रोह है?
गौरव भाटिया, प्रियंका जी ने कह दी अपनी बात, आप गौरव भाटिया और ताहिरा, और प्लीज आराम से इत्मीनान से दोनों डिबेट कीजिएगा सर, आराम आराम से डिबेट कीजिएगा।
प्रियंका जी नहीं, प्रियंका जी से
हाँ ठीक है,
मैं ताहिरा जी
पूछना है कि क्या
हाँ
मैं ताहिरा जी की बात को सुन रहा था।
मोदी जी के खिलाफ कुछ बोलना अपने नेता के अगर वो सही नहीं कुछ है तो क्या ये देशद्रोह में
ताहिरा जी, अब मैं बोल लूं, रूबिका जी एक साथ हम लोग नहीं बोल सकते।
हम्म हम्म
आता है?
ताहिरा जी को पहले बोलना है तो वो पहले बोले, फिर मैं चुप हो जाता हूं।
ठीक है, बस बोल दिया ताहिरा जी, आपने बोल दिया।
प्लीज चीकम चिल्ली क्यों
मोदी के खिलाफ जाइए ना ताहिरा जी,
जी जी बिल्कुल बिल्कुल
करनी पड़ती है?
आप यहाँ पर नारे लगा दीजिए, आप यहाँ पर नारे लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन लेकिन मैं उसमें मैं उसमें ताहिरा जी, मैं और बाकी जितने भी हैं, मोदी और देश फर्क है ना सर।
बिल्कुल बिल्कुल। नहीं नहीं, बोलिए आप, बोलिए गौरव जी।
ताहिरा जी, देश विरोधी नारे में फर्क है ना, पार्टी का विरोध is different, देश का विरोध is different. आप लोग इतना आप लोग
तो मजिस्ट्रेट की रिपोर्ट है कि
बिल्कुल
इतना इतना
वो
वही मैं कह रही
डिफरेंशिएट
डॉक्टर टेप है?
हूँ, बिल्कुल
नहीं कर पा रहे हैं।
दिल्ली मजिस्ट्रेट की रिपोर्ट है कि वो डॉक्टर टेप है?
यही मैंने कहा कि देशद्रोही नारे लगाने वाला छुट्टा कैसे घूम रहा है?
गौरव भाटिया,
अब मैं आ सकता हूं
हाँ
उन नारों के
रूबिका?
आइए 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 ताहिरा जी, आप गौरव भाटिया, हाँ
साथ कौन खड़ा हो सकता है? आप बताइए रूबिका, उन
देखिए रूबिका
फिर फिर आप मेरे पास
नारों के साथ
जी,
मेरे पास कुछ मिनट है।
कौन खड़ा हो सकता है?
दो बड़े अहम पहलू हैं।
कोई देशभक्त खड़ा हो सकता है जो अपने
हाँ
ताहिरा जी ने बिल्कुल वाजिब सवाल पूछा।
देश में यकीन करता है, संविधान पे वो खड़ा हो सकता है?
ताहिरा जी, मैं आपको एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं, आप सुन तो लीजिए। रूबिका जी इनको कहिए सुने भी तो, ऐसे थोड़ी ना कि केवल
हाँ सुन रही हूँ,
जी
बोलती रहेंगी और सुनेंगी भी नहीं।
सुन रही हूँ सुन रही हूँ सुन रही हूँ।
अरे नाराजगी है, मैं जानता हूं आप मोदी जी से नफरत करती हैं, लेकिन कम से कम हमारी बात तो सुन लीजिए।
जी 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 बोले बोले, नहीं नहीं बोलिए।
देखिए रूबिका जी, हम लोग क्या प्रश्न आज उठा रहे हैं कि जो देश विरोधी ताकतें हैं उसके साथ, मैं ताहिरा जी अपनी बात प्लीज पूरी कर लूं।
नहीं बिल्कुल नहीं करते, वो प्राइम मिनिस्टर है, नफरत की बात नहीं है भाई। आप कैसी बात करते हैं भाटिया जी?
मैडम आपकी मैं आपकी इज्जत करता हूं, आपने अपनी बात रखी, हमने बीच में नहीं टोका। ताहिरा जी मैं अपनी बात रख लूं, दर्शक सुनना चाहेंगे।
जी बोले।
जो देश विरोधी ताकतें हैं उनके साथ क्यों आप कांग्रेस खड़ी पाए, पाते हैं?
जी जी
आप बताइए, सर्जिकल स्ट्राइक्स हुई, पाकिस्तान को करारा थप्पड़ मारा, पूरा देश जश्न मना रहा था और कांग्रेस ने कहा सर्जिकल स्ट्राइक्स का प्रूफ दे इंडियन आर्मी। क्या ये तौहीन नहीं है हमारी इंडियन आर्मी की? दूसरी बात, टुकड़े टुकड़े गैंग के खिलाफ कार्रवाई हुई है, चार्जशीट फाइल हो गई है। टेक्निकल बातों में नहीं जाता हूं। दिल्ली हाईकोर्ट ने बेल देते हुए मालूम है ताहिरा जी क्या कहा?
उन्होंने कहा the kind of slogans raised may have demoralizing effect on the family of those martyrs who returned home in coffin draped in tricolour. इस तरह के नारे जो हमारे जवानों का मनोबल है वो तोड़ता है। तीसरी बात, अलगाववादियों को जेल में डाला, नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने डाला, लेकिन आपको पता है उनके साथ कौन खड़ा हुआ?
पराचा साहब ठीक है, ठीक है, यही तो सवाल है ना पराचा साहब, यही तो सवाल है। गौरव भाट गौरव भाटिया, प्रॉब्लम यह है, प्रॉब्लम यह है कि
कांग्रेस खड़ी हुई। अलगाववादी, माओवादी,
मैं इसका सीधा जवाब
नेशनलिज्म नेशनलिज्म
आतंकवादी जिसके खिलाफ हम
दूंगा अगर आप
जो है पराचा
कार्रवाई
मुझे बोलने दें तो।
साहब, पराचा पराचा
करते हैं, कहीं ना कहीं
अगर मुझे
साहब एक सेकंड,
कौन उन्हें
देखिए आप बोलने नहीं
जैसे आपने,
बचाता है? राहुल गांधी और
देंगी तो मैं जवाब नहीं दे पाऊंगा।
मैं मैं बोलने
कांग्रेस पार्टी। ये
मैं इसका सीधा जवाब दूंगा, देना चाहता हूं।
दूंगी, पहले मेरी बात सुन लीजिए सर। हाँ हाँ सुनिए सुनिए वकील साहब सुनिए, आप एक सेकंड मेरी बात सुनिए। प्रॉब्लम ये हो गई है कि राष्ट्रवाद को आप बी जे पी से जोड़ देते हैं, मतलब it is so unfortunate.
गौरव, मैं बराबर यही कह रही हूँ कि इस नारे के साथ कोई खड़ा नहीं हो सकता देशवासी।
राष्ट्रवाद को, नेशनलिज्म को बी जे पी से और आर एस एस से कैसे कोई जोड़ सकता है?
राष्ट्रवाद हर भारतीय से जुड़ा हुआ है, हमारे राष्ट्र से जुड़ा हुआ है।
और ठीक ठीक ऑपोजिट जो है वो वो कांग्रेस के साथ जुड़ता जा रहा है। इजंट it unfortunate? दुर्भाग्यपूर्ण नहीं है क्या पराचा साहब ये? ना ओनली पराचा साहब।
देखिए इसका उल्टा इसका उल्टा सही है एकदम। आर एस एस और बी जे पी के साथ राष्ट्रद्रोह जोड़ा जा सकता है, राष्ट्रवाद कभी नहीं जोड़ा जा सकता। पहली बात आप ये समझ लीजिए। अब दूसरी बात मैं आपका सीधा जवाब देना चाहता हूं।
महमूद प्राचा जी, वो एक रैली हुई थी टी एम सी की कलकत्ता में, आप बताइए, एक रैली करी थी ममता बनर्जी ने, भारत माता की जय सुनने का जो नारा था, कान तरस गए भारतीयों के, नारा नहीं लगा भारत माता की जय का।
आपके आपके पर्सपेक्टिव से, क्योंकि आप लीगल फील्ड में नहीं है, आपके पर्सपेक्टिव से ये बात सही हो सकती। देखिए फिर नहीं बोलने देंगे ना, देख देख लीजिए, बोलने नहीं देंगे ना ये, क्योंकि इनको मैं इनके चेहरे से नकाब उतारता हूं, ऐसे नहीं बोलने देंगे,
हाँ
आप बीजेपी की किसी रैली
नहीं बोलने देंगे, इनके
हाँ,
और फंक्शन में आइएगा,
चेहरे से नकाब
इनके चेहरे से नकाब
सबसे पहले
उतारता हूं मैं,
उतारते हैं
उद्घोषणा
नहीं बोलने देंगे
और
होती है, पहले
रूबिका जी, इनका
कांग्रेस पर चस्पा कर देते
नारा लगता है
फेडर डाउन करना
हैं।
भारत माता की जय।
पड़ेगा।
इनके चेहरे से
आर एस
एक बार
नकाब उतारते हैं और कांग्रेस पर चस्पा कर
एस का घिनौना चेहरा दिखाता हूं मैं, नहीं बोलने देंगे मुझे,
कांग्रेस कांग्रेस
देते हैं। अरे सर, आप
ये बोलने नहीं देंगे ना,
पे आप एक कमेंट नहीं
जैसे लोग किसी पार्टी को अगर
बोल रही हैं,
देते,
नहीं बोलने देंगे,
सपोर्ट करने लग जाएंगे डायरेक्टली
इतने बड़े बड़े अपने आप को
मुझे बोलने दीजिए ना,
इनडायरेक्टली, चीजें एकदम
नेशनलिस्ट पार्टी
मुझे क्यों
क्लियर हो जाएंगी।
बताने वाले
क्या
नहीं बोलने देते
पश्चिम
बोलने दीजिए, बार बार
आप?
बंगाल में
पूरा
सिर्फ रूबिका
जब
टाइम बोलते हैं और
जी अब आप भी शुरू हो जाइए,
महागठबंधन की
फिर आप विक्टिम
अब
रैली हुई,
प्ले करते हैं कि मुझे
आप शुरू हो जाइए। मैं आपके
आपने क्या
बोलने नहीं दिया।
अब आपके
सुना भारत माता की जय
निशांत वर्मा आपके दोस्त है।
सवाल का
के नारे लगे वहां?
Nishant Verma, tell me who spoke the most in the debate? Tell me no, Nishant Verma please,
Yes, of course he spoke he spoke a lot.
who spoke? सबसे ज्यादा किसने कहा Debate में, किसने बात की?
But he, he derailed the debate.
या अब मैं मैं एक राजीव जी एक बहुत छोटी सी बात मैं चाहता हूं सारे पैनलिस्ट मुझे खाली दस सेकंड दें,
Mahmood Paracha साहब तो पॉइंट पे आने नहीं देना चाहते कि कांग्रेस पार्टी कांग्रेस पार्टी को आकर के उनको बोलना चाहिए।
नहीं, ठीक है, अच्छा दस सेकंड नहीं सर, मेरे पास तो बिल्कुल टाइम नहीं है, मेरे पास बिल्कुल टाइम नहीं है।
आप दस सेकंड, मैं, मेरा एक ही सवाल है, आप ही से है, आप ही से सवाल है। मेरा यह कहना है कांग्रेस पार्टी को यह बता देना चाहिए कि भैया
Rajiv Pandey,
मैं
Kanhaiya Kumar के बारे में वो
Rajiv Pandey, I have to
बता देता हूं आपको
क्या सोचते हैं।
wind up, I have to wind up, I
आप आप इस तरीके
गौरव Bhatia
have to wind up sir, I
से इस्तेमाल नहीं
साहब।
am going over, I am going over sir.
कर सकते।
ये है ABP News, आपको रखे आगे। ये है ABP News, आपको रखे आगे।